तो आप देख सकते हैं एक दम ठंडी ठंडी हवा बहार से अंदर आ रही है तो स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में क्योंकि आज का वीडियो आपको बहुत ज्यादा पसना रहा क्योंकि आज गर्मी का मौसम है और गर्मी के अंदर अगर ठंडी ठंडी हवा मिल जाए तो कुछ बात ही अलग है, क्योंकि आज मैं आपको जो शिखाने वाला हूँ, वो है एर कूलर, यानि कि जो हमें ठंडी-ठंडी हावा देता है, पानी वाला, वो आज बनाने वाला हूँ, जो अलग-अलग चीजे आती है, उस चीजे से मैं आज एर कूलर बनाने वाला हूँ, कुछ के आगे भी मैंने कई सारे वीडियो यसे बनाए है वह वीडियो में आपको दिखाने वाला हूं तो भी वीडियो आप देख सकते लेकिन एवीडियो आप सबसे अलग होने वाला क्यूंकि इसमें आपको कुछ भी खरसा नहीं करना पड़ेगा और कोई किसानपाय है कान है उसके अंदर यह जुगाड आप असानी से बना सकते क्यों कि इसके लिए हम चाहिए विंडो यानि के बारी जो आती है खिड की आती है वह हमें इसकी जरूरत पड़ेगी तो उसके जो उपयोग से हम बनाने वाले हैं कूलर तो आए करते हैं वीडियो स्टार्ट अब तो फ उसके मोटर हमारे पास है जो एक हमने जो पॉंप आता है जो दवाच्रेने का पाल उसके अंदर से निकाली हुआ है और देखे एक पंखुरिया जो आपके बाजार से आपको 20-30 रुप्य में मिल जाएगी और देखे मेरे पांस देखे एड़ेप्टर है एड़ेप्टर ज अपना फेन चला सकते हैं तो देखिए नाइन वोल्ट का एडिप्टर मिला है अगर आपके पास जो पाउंप आता है उसका चारजर है तो उससे भी आसा नीचे चल जकती है तो देखिए और चीज़ समय चाहिए यह देखिए तो एह रहा हमारा जो आप गास के सकते हैं तो उ यहां हमको यह जुगाड जो बनाया है आप देख सकते हैं यह जुगाड को इस तरह से यहां देखिए लगा देना है आप देख सकते हैं तो इस तरह से देखिए यहां लगा देना है अच्छी तरह से टाइट कर देना है जिसके यह जीले नहीं उसका खास त्यान रखना है लगा रहा हूँ देखे अच्छी तरह से टाइफ होगी है अब देख सकते हैं और यहां से कटता हूं है तो यह मैंने यहां लगा दिया है देखे ए दोनों है देखेए पावर के केबल है जिससे हम देने वाले हैं तो इसको यहां प्यारा रखते हूँ बाद में जो मारा फेन है देखिए तो लग गया है लेकिन इसके पीछे जो आता है ठंडक देने वाली हवा केसे आएगी तो वह भी आपको अभी भी शिखाने वाला हूँ अतो फेन देखिए से जो हमने पंख का लगाता अब वेली जो हमारी खेकी आती इस और हुप से अकनतान है तो इसको भी हमें लगाना है तो Shri सदोrences नुमों सपेड है हमारा시면 एक यह रहा कंतान तो इसको भी हमें इससे साइड में इस तरह से एक से लपेड देना है इन देखिए इस तरह से आजाएगा देखिे तो तो आप सकते हैं जो हमारी पूरी जो विंटो है वारी है वह दिखिए अढ़ह जाता है लेकिन हमें पहले इसको एक बार इसको पानी में विगो देना है तो देखिए यह पानी में ने भरा हुआ है तो इसको देखिए इस तरह से एक बार विगो देना है इससे हमारा जो कंटान है वह अच्छी तरह से भिग जाए और हमें जो ठंडी हवा है घर के अंदर आसानी से आए त कि पो देखिए इस तरह से देखिए इसको लगा देना है और यहाँ इसको भी से कीष्ट लेना है इस साइड कि इदेखिए इसको ऐसे लगा देना है ओ अधेखिए ह। तो हमारा कंथ अनुद कर द Northern है डेखिए लग गया है यह आप करें सकते हैं तो देखेंद दूसका लिए एसंडर पड़े को इसके दीए से लगा देना है वोगन गया है groundwater गजशे घुल विन्डव है देख सकते यहां से आप देख सकते हैं तो पूरा 6,000 देखें यहां से पिए तनोर तो देखिए जैसा है जय इसे फिगोज दी आहे अब हम ने इसको यहां बिगोज दिया है पूरा गंतान को अब चलते हैं अंदर ओडेक है के थंडी हवा आती है कि नहीं अगर आये तो लाइक करना बूले जल्दी जाते है इसके अंदर तो फ्रेंट देखिए हम घर के अंदर आशे कि आप देख सकते हैं पीछे मैंने देखिए चो कंतान है उसको बिगो कर पीछे रिची रख दख दिया है वो देखिए यह रहा हमारा फैन अब इसको करत पे स्टार ओड़ के तो आप देख सकते हैं एकदम ठंडी ठंडी हवा बाहर से अंदर आ रही है आप देख्यक्ते मेरे बाल पिदेख सकते हैं देखिये हवा से कैसे हील रहे कि बाहर से ठंडी ठंडी एकदर पूब कूल हुआ आ रही है तो आप देख सकते हैं अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगा हो तो लैक कना ना भूले देखिए ऐसे ही जुगाड आपको आगे भी हमें दिखाने वाला हूँ तो बने रहे हमारे साथ और अब मिलते हैं आपको अगले नए वीडियो के साथ तब अब मैं गर्मी में थोड़ी सी होगा ठंडी खाता हूँ रोर अपना रूम करता हूँ ठंडा